हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Indian Hem Yadav में। देखते हैं आज का क्वेश्चन। क्वेश्चन है, समुद्र में डूबी वस्तु का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? आपकी जो समुद्र में वस्तु डूब जाती हैं या आपके जो जहाज़ चलाते समय कोई पत्थर या कुछ भी आ जाता है, उसका पता लगाने के लिए आप किसका प्रयोग करते हैं? किसका करते हैं? सोनार का। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। देखिए सोनार का फुल फॉर्म होती है सोनार की S O N A R, इसकी होती है साउंड नेविगेशन रेंजिंग। लिख दूँ, ठीक है, क्या होती है? साउंड नेविगेशन रेंजिंग। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। ठीक है, देखो रडार का उपयोग हम कहाँ करते हैं कि कोई वस्तु हमसे कितनी दूरी पर है, कितनी ऊंचाई पर है, किस दिशा में, कितनी इसकी चाल है आदि का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं हम? रडार का करते हैं। ठीक है, और सोनार का हम समुद्र में करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आपका N A O H sodium hydroxide सूत्र वाले यौगिक का सामान्य नाम है, बताइए उसका क्या नाम है? क्या उसका? Caustic soda. Option number first right हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से केवल अदिश मात्रक चुनिए, बताइए अदिश मात्रक चुनिए। ठीक है, तो आपकी एनर्जी क्या है? अदिश राशि है। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। ठीक है, संवेग यानी संवेग का फॉर्मूला क्या होता है? पी बराबर एम वी। ठीक है, बल का फॉर्मूला एफ बराबर एम ए। देखो एम का यहाँ मास, इसमें भी एम बराबर मास या द्रव्यमान, यहाँ वी आपका क्या है? वेग है, और ए यहाँ क्या है आपका? एक्सेलरेशन यानी त्वरण। ठीक है, तो इस कौन अदिश राशि है या अदिश मात्रक है किसका? ऊर्जा का। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आपका, सबसे पहले ग्रह गति नियम का निरूपण किसने किया था? बताइए। ठीक है, किसने किया था? जॉन केपलर ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। देखो केपलर ने कितने नियम दिए थे आपने? तीन नियम दिए थे केपलर ने। ठीक है, तीन लॉ कौन कौन से दिए थे? पहला दिया था law of orbits, law of orbits. Second था आपका लॉ ऑफ एरियल वेलोसिटी, ठीक है, law of aerial velocity. Third था आपका कौन सा? Law of periods, law of periods. पहला था आपका कक्षाओं का नियम, दूसरा था आपका क्षेत्रीय चाल का नियम, दूसरा तीसरा कौन सा था? परिक्रमण कालों का नियम। ठीक है, ऑप्शन नंबर सेकंड राइट हो जाएगा। ग्रह के नियम किसने दिए थे आपके? जॉन केपलर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन फलों को पकाने में सहायक होता है? भाई तो कौन सा होता है वो? एथिलीन। इसको हम क्या बोल देते हैं? और गैसीय हार्मोन भी कह देते हैं इसको। क्या? गैसीय हार्मोन। ठीक है, इसका प्रयोग क्या किया जाता है? फलों को पकाने में। ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट आपका, किन पादपों के बीच मधुमेह या डायबिटीज में उपयोगी हैं? तो किसमें? जामुन के। ठीक है, ब्लैकबेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपका, मानव जीनोम परियोजना का नेतृत्व किसने किया गया था या किसने किया था? तो किसने किया था वो? क्रेग वेंटर और फ्रांसिस कॉलिंस ने। ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। देखो ग्रेगर मेंडल ने क्या किया था आपके? आनुवांशिकी के नियमों का प्रकलन किया। ठीक है, ग्रेगर मेंडल ने क्या किया?
आनुवंशिकी नियम दिए थे। ठीक है, देखिए क्रिक और वाटसन ने क्या किया था, आपके जो डीएनए के होते हैं ना डबल हेलिक्स मॉडल, जो आपके इस तरह कुछ होते हैं, ये आपके किसने दिया था? क्रिक और वाटसन ने। ठीक है, जीनोम परियोजना का नेतृत्व किसने किया? क्रेग और वेंटर, यानी ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग हार्मोन है? बताइए कौन सा है वो? Oestrogen hormone, option number first right हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका ट्यूब के भीतर ट्यूब प्रकार का शारीरिक संगठन पाया जाता है। बताइए तो किसका पाया जाता है वो? जोंक का, ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका गैसों के गतिक सिद्धांत के अनुसार परम शून्य के ताप पर गैसों के अणु बताओ क्या होता है? बताइए। ठीक है, यानी परम शून्य ताप पर क्या होता है? गैसों के अणु गति रोक देते हैं। ऑप्शन नंबर फोर राइट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपका जीवीय तथा अजीवीय घटकों के परस्पर संबंध से बना तंत्र कहलाता है। क्या कहलाता है वो? पारितंत्र। ऑप्शन नंबर थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका चिकन पॉक्स निम्नलिखित में से किससे होता है? ठीक है, चिकन पॉक्स हम किसको बोल देते हैं? छोटी माता को, छोटी माता। ये किससे होती है आपकी? वायरस से होती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड राइट हो जाएगा। ठीक है, जो वेरिसोला वायरस होता है, कौन सा? वेरीसेला वायरस होता है, उससे क्या होता है? चिकन पॉक्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट आपका, बीज किसके बिना अंकुरित हो सकता है? ठीक है, जो आपका बीज है वो आपका अंकुरित किसके बिना हो सकता है, बताइए। तो किसके बिना हो सकता है वो, बताइए? पर्याप्त प्रकाश की वजह से। ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, गतिशील वैद्युत आवेश पैदा करता है, बताइए। तो क्या करता है वो? चुंबकीय क्षेत्र। ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, पहाड़ की चोटियों पर आलूओं को पकाने या गलाने में अधिक समय लगता है क्योंकि, बताइए क्यों लगता है? वहाँ वायुमंडलीय दाब कम होता है। ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से क्या वेक्टर परिमाण नहीं है? बताइए कौन नहीं है? गति। ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट हो जाएगा। देखो वेक्टर यानी सदिश। नेक्स्ट आपका, चांदी की वस्तुएं वायु में अधिक लंबे समय तक खुला रखने पर कैसी हो जाती हैं? तो कैसी हो जाती हैं वो? काली। ऑप्शन नंबर थर्ड राइट हो जाएगा। अब देखिए, चांदी की जो वस्तु होती है वातावरण में स्थित क्या होता है? एच टू एस, यानी जो आपका ए जी है चांदी, ये किससे अभिक्रिया करता है आपका? एच टू एस यानी हाइड्रोजन सल्फाइड। इससे अभिक्रिया क्या करता है? ये ए जी टू एस बनाता है। ठीक है, सिल्वर सल्फाइड और प्लस हाइड्रोजन गैस निकलती है आपकी। ये क्या है आपका? सिल्वर सल्फाइड, सिल्वर सल्फाइड। और यह कैसे रंग का होता है? यह काली परत कहते हैं इसे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आपका, कायिक प्रजनन में नए पादप का निर्माण होता है, बताइए किससे होता है आपका?
तने से, जड़ से और पत्तियों से, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। आपका जो फूल होता है पादपों का वर्धी भाग नहीं है, अब तो यह कैसा है? लैंगिक भाग है। फूल आपका कैसा भाग है? यह लैंगिक भाग है, ठीक है। फूल कैसा भाग है आपका? लैंगिक भाग है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका निम्न में से सजातीय युग्म है, बताइए सजातीय युग्म कौन सा है? तो कौन सा है वो? Option number third, S C H O व C H three C H O, ठीक है। सजातीय युग्म कौन से होते हैं जिनमें कितना अंतर होता है? सी एच टू का अंतर होता है। नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट आपका सूची फर्स्ट है और सूची सेकंड है, ठीक है, सुमेलित कीजिए। देखिए सी ए की हम जब H two S O four से रिएक्शन करेंगे तो हमको क्या मिलेगा? कैल्शियम सल्फेट और हाइड्रोजन गैस, यानी यही होगा, ठीक है, कैल्शियम सल्फेट और हाइड्रोजन गैस मिल गई आपको। सॉरी, देखिए इसकी अभी करेंगे तो ये मिलेगा आपको, इसकी करेंगे तो ये मिलेगा, यानी ये तीनों ही सही है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट है आपका, यदि एक विद्युत बल्ब पर 12 वोल्ट यानी आपको वी दे रखा है, कितना है? 12 वोल्ट एवं 30 वाट लिखा हो, यानी आपको क्या है? पी, शक्ति दे रखी है कितनी? 30 वाट। तो इसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा होगी, यानी आपको आई पूछ रहा है। आपको फॉर्मूला मालूम है, पी बराबर क्या होता है? वी इंटू आई. रख दो यहाँ, पी की वैल्यू कितनी है आपकी? 30, वी की वैल्यू 12 इंटू आई, तो आई आपका कितना निकल के आ जाएगा? तीस बट्टे बारह, यानी आपका दो पॉइंट पाँच एम्पियर, ठीक है। आपको फॉर्मूला याद रखना, पी बराबर वी इंटू आई. नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका, यदि किसी वस्तु का भार 60 न्यूटन है तो उस वस्तु का द्रव्यमान होगा। देखिए भार है यानी डब्लू दे रखा आपका कितना? 60 न्यूटन। आपको द्रव्यमान पूछा यानी एम की वैल्यू पूछी। आपको जी का मान मालूम होता है कितना होता है? 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है, त्वरण होता है। अब देखिए आपको फॉर्मूला मालूम है क्या होता है, डब्लू बराबर एम जी। डब्लू की वैल्यू कितनी है आपकी साठ, I am क्या आपको निकालना है, और जी की वैल्यू कितनी है दस, तो एम आपका कितना हो जाएगा छः किलोग्राम। ठीक है, ऑप्शन नंबर कौन सा, फोर राइट हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।